जिला सोलन में सातिर चोर पहले ही CCTV को जांच कर चोरी की वारदात को अंजाम देते हैं ऐसे में भला चोरों को कैसे पकड़ा जा सकता है ये पुलिस के लिए टेडी खीर साबित हो रही है इन दिनों परदेश के अधिकतर स्कूलों में सर्दियों की छूटियां चल रही है इस स्कूल में भी चात्रों को इन दिनों छूटियां है तीसरी वार एक ही स्कूल में कम्प्यूटर चोरी होने की घटना अंचौंक आने वाली है सोलन जिला के कुनिहारा शित्र मिस्तित राज की विरिस्ट मादमिक पारशाला चात्र में देखने को मिला जहां बीती राज चोर पारशाला में एक कम्प्यूटर चोरी करके रफू चकर हो गए सुबह जब चोकिदार ने दर्वाजा कोला तो उसके होश उड़के क्योंकि वहां मौझूटर गाइब था जिब की ताला भी तूटा नहीं था इसकी सुचना पर धानाचारे को दी गई जिन्होंने तुरंत पुलिस को सुचित किया पुलिस ने चोरी का मामला दर्शकर चानवी शुड़ कर दी जानकारी के अनुसार बीती रात कुनिहार के चातर राज के विरिस्ट मादमे को विद्याले में रखा कंप्यूटर चोरी हो गया स्कूल के चौकिदार को चोरी का पता सुभा लगा पुलिस द्वारा स्कूल में लगे सीसी टीवी कैमरे की फुटिस को भी देखी गई जिसमें सुभा करीब साड़े तीन बजे कैमरे पर एक चादर डाली गई और लगवख साड़े चार बजे उसे उठा लिया गया शातिर चोर ने बड़ी सूच बुष से चोरी की घटना को अंजाम दिया गौर है कि इसी विद्याले में चोरी की ये तीसरी घटना है पहले भी दो बार चोरी हो चुकी है जिसकी पूस्टी सुएं पारशाला की परधानाचारे श्रीमा चोहान ने की मामला दिल्चस्प है कि चोरों ने ताला खोल कर सेसी टीवी कैमरे पर चादर डाल कर घटना को अंजाम दिया स्कूल की परधानाचारे सीमा चोहान ने कहा कि स्कूल में चोरी कंप्यूटर की रिपोर्ट पुलिस में दर्ज करवा दी गई है पुलिस चोर की तलाशी कर रही है स्कूल की परधानाचारे सीमा चोहान मुझे सुबा सीनियर एस्टेंट के द्वारा सूचना मिली कि स्कूल में कंप्यूटर कायब है चोरी हो गया है इसके बारे में मुझे पता चला इसकी जानदारी हमने पुलिस को दे दी है पुलिस ने अफ़ाया दर्ज कर लिया और इ इसी चोरी से कई सवाल खड़े होते हैं कंप्यूटर में ऐसा क्या रास था कि चोर उसे उठा ले गए चोकिदार कहा था और कैसे चोरों ने ताला खोला क्या चोर स्कूल तक पैदल आई और कंप्यूटर लेकर चलते बने या किसी बाहन का प्रयोक किया गया इसकी वनक चो किदार कुक नहीं लगी